शासी के मोट कोदवाली शेत्र के ग्राम सेना में जानवर 34 समय हाइटेंशन लाइन के तार जमीन के पाल जूल रही है इस दौरां जानवर चराने वाला एक व्यक्ति इस हाइटेंशन लाइन के चपेट में आ गया जससे वो बुरी तरह से अचेत हो गया आसपास के लोगों ने इसकी सूचना परिजनों को दिया परिजनों ने आनन फानन में अचेत अवस्था में विदुद करेंट की चपेट में आए व्यक्ति को लेकर मोटर ट्रामा सेंटर पहुचे जहां विदुद करेंट से जुल से अधेर व्यक्ति का इलाज किया गया तरसल आपको बता दे कि पूरा मामला मोट कोट वाली शेतर के अंतर गताने वाले ग्राम सेना का है जहां ग्राम सेना निवासी सतावन वर्षे सोहन जानवर चरा रहे थी इसी दोरान जानवरों को भगाते समय वह चाता ले करके निकल रहे थी तबी खेट में जूल रहे हाई टेंशन लाइन के तारों में चाता चुगया जिससे वहाँ विदुद करेंट की चपेट में आ जाने से जुलस गए जिने मोट ट्रामा ंैंटर में जहतो भड़ती कराए या विदुद करेंट की चपेट में आई घाईल के चचेरे भाई रामधनी के मुताबिक उनका भाई जानवर चरा रहा था खेट से विदुद की हाई टेंशन लाइन निकली है, हाई टेंशन लाइन के नीचे से निकलते समय च्छाता चुकी है, जैसे वो बुरी तरहा से अचेत हो पे, जिने हम लोगों ने मोट ट्रामा सेंटर में इलाज हेतु भड़ती कराया, घायल के भाई रामधनी का आरोफ है कि वहां करीब दो से तीन बार विदुद विभाग से इसकी शकायत भी कर चुकी है, लेकिन विदुद विभाग के उदासींता के कारण ये हादसा हुआ, और अगर समय रहते विदुद विभाग द्वारा हाई टेंशन लाइन में सुधार नहीं हुआ, तो यहां हाई टें कि वहां टार इतने नजीदिक है कि लोग बैठके नकल रहा है उससे, कबूत रोडिया से आगे खेत है हमारा, उसके वहां निकल लिया लाएन, तो जानवार चारा रहा थे, उसके नीचे से निकले ध्यान नहीं किया, तो करंट आ गया चाहते, चाहता चुबूए असे लग किया, शाता लगाया थे, धूप के वास, अपने तारिक लिए निचे कही बिद्व ब्राग के सकाएट, दो बार गये सकाएट कहले, विद्व ब्राग जी मौट, और लिखायत में दी लेकर उनोंने हमसे रिसीविव नहीं दी, एडियो साब से कहा, जीजी से कहा, लाइन व कर दो, की बड़िद दी से कहा, जीजी से कहा, लेकर दी सुप में दी नहीं, गर पेड़ियो से कहा, भवाया थे, एडियो सी लेकर चस्तार, भोगा जी लेकर, उलिवार ज्येद्व भाभCा, भी जेरता है तार इना में दी ब्राग, जली मौवगा के वाज जिवां में से